इंदार के नवागत कलेक्टर आशीर सिंग ने सुमवार को जिले के अधिकारियों के साथ पहली समय सीमा बैठक की। इस बैठक में कलेक्टर ने अपनी प्रात्मिक ताइस पश्ट की। कलेक्टर ने प्रतेक अधिकारी को सब्ता भर के भीतर जो कारे किये गए हैं। उन कार का लेखा जोखा और भ्रमन की रिपोर्ट समय सीमा बैठक में प्रसुत करने के निर्देश दिये। प्रतेक अधिकारी को सब्ता भर की रिपोर्ट समय सीमा बैठक में प्रसुत करने के निर्देश दिये। इवागी अधिकारी हैं सम्मंदेद अधियूंस हैं। उनके दौरा किसले साथ दिनों में क्या ब्रमर किये गए हैं। क्या इस्पेक्शन किये गए हैं। अपने डिपार्टमेंट से सम्मंदित क्या उनकी फाइंडिंग्स हैं। आप लोगों ने इस्पेक्शन किया प्रमर किया उसमें क्या पाया, कौन से लोग अनपस्चित मिले, क्या सेवां में कमी पाईए गए उसके आदार पर आप लोगों ने क्या कारवाई करिये हैं। इस प्रकार कि एक छोटी से बिजेंटेशन नहीं कि एक दो स्लाइट्स की बिजेंटेशन आप लोग वो करोंगे दिखा होगे। अभी हम लोग प्लार यह शुरू करेंगे। उसके बाद फिर हम लोगों को ऐसा एक एड़ टाइब का बना देंगे। इसमें कि हम लोगों को अलग से बिजेंटेशन के आप लिए कुछ ऐसे कॉरूम्स होगे जिसमें आप लोग जिसमें आप लोग जियो टेगिंटेशन के साथ में डाल देंगे तो वो खुद ही मारे पास में इंफॉर्मेशन पहुच जाएगी और इसको हम लोग इसके अधिकारियों को निर्देश दिये कि आम नाकरिक से सिधा समवाद रहे हैं उनके समस्यां को समवेदन शिल्दा के साथ समझ कर यथा संभाव निराकरण करें कलेक्टर ने ये भी हिदायत दी है कि आपके स्तर पर ही निराकरण सुनिश्चुत करें मुझ तक आवेदक के आने की नौबत ना आए